ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मेश राशी वालू हो जाओ तैयार क्योंकि अब आपको देवो के देव महादेव भगवान भुलेनात के अश्रवाज से 16 जनवरी से 30 जनवरी याने किन 15 दिनों में बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली हैं जांदोस्तो भगवान भुलेनात के अश्रवाज से 16 जनवरी से 30 जनवरी याने कि इन 15 दिनों में बन रहें शिव योग, अमरत शिद्धी योग, शरवाद शिद्धी योग और दो राजियोग में इन 7 दिनों में आपकी किसम इस सुंपत चमक जाएगी यूं कहें कि इन 15 दिनों में मालिक बनने का समय आ गया है जै दोस्तों इन 15 दिनों में आपके साथ अब वो होगा जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा जै दोस्तों आपको बता दें भगवान भोलेनात के हैसरवास से आपके लिए 16 से त ग्रहनक्षत्रों की जो इस्तिती है वह पूर्ण रूप से आपके पक्ष में साबित होने वाली हैं। अवश्य बने रहें और अंतर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें। बिलकुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें। इस से भगवान भूलेनात का असिरवाद आपको शिद्य प्राप्त हो सके। पपूर्ण उपलब्दी हासिन होगी बुजुरुगों का अशिरवाद वे इसने पाकर आप और अधिक प्रगर्ती पर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों साति सात यह समय आपके लिए लाबकारी हैं। अपने सपने वे कलपनाएं शाकार करने का यह उत्तम समय हैं। अपनी छमता पर विश्वास रखें। बहुत सी परिसानियों का अब हल मिलेगा। रिष्टेदारों से संबंदित किसी विवाद के सुरजने से रिष्टों में दोबारा मधूरत आएगी। दोस्तों साति सात परिवार के सात शुक सुविदा संबंदी वस्तों की खरीदारी में खुशनुमा समय व्यतीत होगा। किसी रिष्टेदार के यहां धर्मिक उत्सब में दाने का भी प्रोग्राम बनेगा। कहीं फसा हुआ पैसा मिलने से आर्थिक इस्तिती और अधिक बहतर होगी। साति सात शामाजिक गति विदियो में आपका सहोग आपको पहचान और मान सम्मान प्रदान कर रहा है। आपकी प्रतिभा तथा छमताएं लोगों के सामने उजागर होंगी। घर के नवीनी करण, संबंदी, योजनाएं भी बनेंगी और इनके लिए वास्तु के नियमों का प्रियोग करना और अधिक उत्तम रहेगा। दोस्तों साति सात यह समय किसी भी कारे को करने से पहले घर के अनुववी व्यक्तियों की सला आप अवश्चलें सोच समझ कर लिया गया निर्णें आगे चल कर आपको लाब देगा। दोस्तान की तरब से भी कोई शुब समाचार मिलने से घर में उत्सव भरा माहोल रहेगा। मन मुताबिक समय व्यतीत करने से आप फ्रैस और तनाव मुक्त रहेंगे और अपने अंदर एक नई उरजा का संचार आप महसूस करेंगे। दोस्तों साथिसाथ किसी एप्रिय व्यक्ति के घर में आगमन से वातावरन कुछ नकारातमक भी हो सकता है। इस तनाव का असर आपकी कारच्छमता पर भी पड़ेगा। घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सला वैसयोग आप अवश्यलें। दोस्तों साथिसाथ अनावश्यक यात्राओं को आप इस्तकित रखें। लोगों के साथ वहवार करते समय सावधान रहें। गलत फैमी की वज़े से संबंदों में खटास आ सकती है। बच्चे की किसी नकारातमक गतिविदी की वज़े से चिंता रह सकती है। परंतु सांतिपूर्ण तरीके से समस्या का समाधान भी निकलेगा। दोस्तों साथिसाथ किसी प्रकार की निवेश संबंदी गतिविदियों को आप इस्तगिद रखें। अन्यथा नुकसान जैसी इस्तिती आ सकती है। विध्यारती अपनी पढ़ाय के प्रती ज़्यादा फोकस रखें। साथिसाथ पडोसियों के साथ संबंद खराब ना होने दें। इसका असर आपकी करेच्छमता पर भी पड़ेगा। सांतिपूर तरीके से समस्या का हल निकालें। किसी अंजान व्यक्ति पर अधिक विश्वास करना आपके लिए नुकसान दे हो सकता है। फाल्तू के कारों में भी खर्चों की अधिकता रहेगी। साथिसाथ यह समय किसी भी प्रकार का महत्पपूर आप निर्ने लेने से बचें। आप किसी दुविदा में भी बुरी तरह से फस सकते हैं जिसका असर परीबार पर भी पड़ सकता है। बहतर होगा कि बाहरी लोगों के साथ किसी तरह का भी आप संपर्क कम ही रखें आपके लिए बहतर रहेगा। दोस्तो बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय घर के वातावरण को उचित बनाए रखने में जीवन साती का महत्पपूर योगदान रहेगा। तथा किसी मित्र के मिलने से पुरानी यादें ताजा होंगी परिवारिक वातावरण उत्तम बना रहेगा। काफी समय बाद रिष्टेदारों से मेल मिलाप खुसी प्रदान करेगी। साती-सात पती-पत्नी के संबंदों में भी कुछ खटी-मीटी नोक-जोक रह सकती है। इसके बाद आपसी संबंदों में और अधिक नजदी की आएंगी। अवश्य ही लाब उठाएं। दोस्तों बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो यह समय नोकरी और व्यवसाय में शकारत्मक पैरणाम आपको प्राप्त होंगे। युवा वर्ग को नोकरी से संबंदित बहीजी गई फाइल का शकरात्मक रिजल्ट प्राप्त होगा। नोकरी पैसा व्यक्तियों को कार्रे की अधिक्ता की वज़े से घर पर भी ओफिस का कुछ काम करना पड़ सकता है। कार्रे छित्र में वर्तमान गति विद्यों पर अपना ध्यान केंदित रखें क्योंकि इस समय कोई नया काम या योजना कामियाव नहीं रहेगी। मेहनत जादा और कम परणाम जैसी इस्तिती बनी हुई है। कार्रे इस्थल पर किसी से बिना बात वाद विवाद भी हो सकता है। इसलिए आप साबधान भी रहें। कार्रे छित्र में शहयोगी तता कर्मचारियों के साथ दोस्ताना वहवार रखें। इससे वे लोग पूरी एनरजी से काम के प्रती अपना ध्यान दे पाएंगे। शंगीत, शहित्य और कला संबंदिक कार्रों में आपको सफलता मिलेगी। सिर्फ आपको अनुशासित तथा आत्म नियंतरित रहने की जरूत है। कार्रे इस्थल तथा विवसाइक इस्थल पर आपकी उपस्तिती अनिवार रहें। क्योंकि आपकी लापरवाही से कर्मचारी भी काम पर ध्यान नहीं देंगे। निवेस संबंदी किसी भी प्रकार की योजनाओं को क्रिया निवेंत करने से पहले सबी पहलूँ पर विचार विमर्स आप जरूर करें। साथ साथ काम काज में बहुत अधिक वैस्त ता रहेगी। आप कुछ ठोस तथा महत्पपून निर्ने भी लेंगे और उन्हें पूरा करने में आप सफल भी रहेंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा। दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय रक्त संबंदी कोई समस्या हो सकती है। आप लापरवाही ना बरतें और अपनी जांच अवश्य कराएं। खास तोर पर महिलाएं अपने स्वास्थ के प्रती अधिक जाग रुक रहें क्योंकि किसी प्रकार के इंफेक्शन की भी आसंका लग रही है। गैस वे पेट दर्द संबंदी सिकायत रह सकती है। खान पान पर नियन तड़ रखें। आयरुविदिक चीजों का अधिक से अधिक इस्तिमाल करें। साथि साथ एक कारण ही तनाव की इस्तिती रह सकती है। जिसका असर आपकी कार्य छमता पर भी पड़ेगा। मेडिटेशन में कुछ समय आप व्यतीत करें। आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा।